आज मैं आपको मिल्क पॉडर से आईस्क्रीम की रेस्पी सेयर करने जा रही हूं जिसे बनाना बहुत ज़्यादा सिंपल है आप इसली इसे घर पे बना सकते हूं यह परफेक्टली बंच कर रेडी हो जाता है तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेना बेल आइकन को प्रेस कर देना जिससे मैं जब भी वीडियो डालूंगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो लिए वीडियो को फटा-फट श्टार्ट करते हैं मिल्क पॉडर एड़ करना हैं मिल्क पॉडर एडट करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दो चमच सगड़ा जाक असे सक्कर बेल कि ॉसक्रत करने के में आधा जममच लायाची पौड़र डालंगी कहाल दालने से ऐसी कहाई सिफे भिर विना करें और हम इसे अच्छे से ना लेंगे ताकि इसमें एक भी ठबन आ रहे आपको इस अच्छे से मिक्सक्राइब आरेना है आप देख सकते मेदग nest नहें रखनी है अब हम इसी अगर आपके पास आईस्क्रीम मोल्ड ना हो तो आप इस तरीके का कॉफी का ग्लास में आप आईस्क्रीम बना सकते हो इसमें इजली बन जाता है तो अब हम इसमें सारे बैटर को एड़ कर देते हैं कि डालने के बाद अब आपको इसी कवर अब कर देना है तो चली इसे हम कवर कर देते हैं कवर करने के बाद आपको इसमें स्टिक कर देना है आप देख सकते हूं मैंने इसे कभर कर लिया है और श्टिक और और अब आपको इसे आठ भंदो के लिए फ्रीजर में डाले अब आठ अब आठ भंड़ा हो चुका है अब आपको इसी फ्रीजर से निकाल देनी है तशरे से निकाल लेते हैं आप देख सकते हूँ आइस्क्रीम कितना परफेक्ट बना है तो आप इस तरीके से एक वार ज़रूर आइस्क्रीम बनाएं आपको बहुत ज़्यदा पसंद आएगा तो कैसे लगे आपको हमारी रेस्पी आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और आपको नेक्स वीडि देने क्स्क्रीम में